पपाया, पपाया को हिंदी में पपीता कहते हैं, पपीते में बिटामिन सी और बिटामिन ए मिलता है, जो हमारे इम्मिन सिश्टम को मजबूत करता है और बजन खटाने के लिए अच्छा है मारे लिए, नासपाती, पियर, पियर को हिंदी में नासपाती कहते हैं, नासपाती स्ट्रोबेरी को स्ट्रोबेरी कहते है हिंदी में इसके बीच बहारी हिस्से में होते हैं और इसमें कम से कम अधिक से अधिक 220 तक हो सकते हैं गोबा, गोबा को हिंदी में अम्रूत कहते हैं, यह संत्रे से चार गुना ज़्यादा इसमें बिटामिन C होता है, अम्रूत को हम सुपर फूरूड भी कहते हैं ग्रैप्स, ग्रैप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं और अंगूर को दवाई बनाने में भी उप्योग किया जाता है चीर में सबसे ज़्यादा अंगूर लगते हैं मैंगो, मैंगो को हिंदी में आम कहते हैं, आम को फलो का राजा कहते हैं इसमें बिटामिने और बिटामिन सी बहुत मिलता है पाया जाता है और इंज को हिंदी में संत्रा कहते हैं संत्रे में बिटामिन सी और केल्सियम बहुत मिलता है और यह हमारे सौंदर यह उत्पादों में यूज किया जाता है बनाना बनाना को हिंदी में केला कहते हैं इसे ए का का लंबा और गोल भी होता है यह सबसे पहले अफ्रीका में देखा गया था वोटर मेलन को एपल एपल को हिंदी में सेप कहते हैं एपल के बाइल राड कलर की नहीं होते हैं बलकि हरे पीले और ब्लू कलर में भी मिलते हैं इसमें 5-10 बीज होते हैं gefarry को हिंदी में samb courtyard भीका कहता है इसमें pro vitamin a vitamin vitamin c बहुत मिलता है माथ्रा में ग्रैप Mexicum DIO! क्युकमबर को क्राइख इंदी में खीरा केतै है यह हमारा फल है फ्यूपल याने हम लोग इसे सबजी के रूप में भी उस करते हैं सैलिड में चिली चिली को मिर्च कहते हैं हिंदी में मिर्च को फल की शाणी में भी रखा गया है यह क्योंकि हम इसका अचार बना का तल का सब खा सकते हैं जैक फ्रूट जैक फ्रूट को हिंदी में कट हल कहते हैं यह दुनिया का वर्ल्ड का सबसे वजनी फल है इसका बजन 35 केजी से अधिक वी हो सकता है टमेटो टमेटो को हिंदी में टमाटर कहते हैं टमेटो में इंसानों से ज्यादा जीन्स होते हैं देट्स को हिंदी में खजूर कहते हैं, खजूर को सबसे पहले मिस्सर में देखा गया था, इसके पेड़ सो साल तक फल दे सकते हैं, कीवी को हिंदी में कीवी कहते हैं, कीवी में औरन से अधिक बिटामिन सी मिलता है,